नमस्कार किसान साथियों, मैं रणधीर कुकना, गांव बागसर, Punjab का रहने वाला हूं और मैं जैविक खेती कर रहा हूं वेस्ट डिकम्पोज़र से पिछले तीन साल से, और मेरे को बहुत अच्छे परिणाम मिले हैं। इसी को चलते हुए मैं सभी किसानों को जागरूक कर रहा हूं और मेरे साथ Punjab, हरियाणा, राजस्थान के किसान जुड़े हुए हैं। तो सबसे बड़ी एक चिंता का मुद्दा सामने आया था कि काफ़ी किसान जैविक खेती कर रहे हैं और फसल चक्कर भी अपना चुके हैं और हरी खाद भी दबा रहे हैं, बाज़ार से पेस्टिसाइड फर्टिलाइज़र भी कुछ नहीं ला रहे। तो वो उनसे मेरा संपर्क हुआ, उनका खेत भी मैंने देखा हुआ है, वो जैविक खेती कर भी रहे हैं, मेरे को लग रहा लग रहा था उनमें। तो वो कहते हैं सर हमें पीएच जो सबसे बड़ा विषय है चिंता का किसान के लिए, भूमि के लिए, तो वो कहते हैं हमारा सर पीएच कंट्रोल नहीं हो रहा, हम जैविक भी कर रहे हैं और बायो प्रोडक्ट्स भी बहुत डाल के देख लिए, वो इस तरीके से डालिए कि उन्होंने कोई कमी नहीं छोड़ी अपनी तरफ से बायो प्रोडक्ट्स डालने में, फिर भी उनका पीएच वहीं का वहीं खड़ा है। तो उन्होंने मेरे खेत पे विज़िट किया, मेरी खेत का पूछा, मेरे जो टेस्ट करवाए हुए थे उन रिपोर्ट्स देखी, तो वो कहते हैं हमारे <clears throat> और आपके रिपोर्ट्स में इतना डिफरेंस क्यों है, उसी एरिए से हम हैं, उसी एरिए से आप हो। तो मैंने कहा जी ये तो मेरे को भी नहीं पता किस चीज़ से फ़र्क है, मैं तो इस तरीके से खेती कर रहा हूँ, वेस्ट डिकम्पोज़र पानी के साथ चला रहा हूँ। तो उनके एक बात छोटी सी समझ में आई कि हम वेस्ट डिकम्पोज़र नहीं चला रहे अभी तक। तो उन्होंने एक बात तो वो मान ली। दूसरा फिर बात चलते चलते ऐसे लगा कि कुछ इस पे और रिसर्च किया जाए कि किस कारण से पीएच बढ़ रहा है, वातावरण या हवा प्रदूषित होने की वजह से पीएच मान जो बढ़ रहा है ज़मीन का, वो वजह ना हो कहीं पे। तो उसकी कोई समस्या नहीं, क्योंकि वही वातावरण वही हवा मेरे खेत में है, वही उनके है, तो वो भी दिक्कत नहीं थी। तो फिर एक बात सोच के मैंने एक कदम उठाया, क्यों ना नहरों का पानी एक बार चेक करवाया जाए कि कहीं पे वो बड़ी समस्या तो नहीं है, कहीं पे पानी में ही कोई दिक्कत हो। तो सर मैंने पानी की रिपोर्ट चेक करवाई तो उसमें समस्या आई बहुत बड़ी, और मेरे को भी हैरानी हुई कि नहरी पानी जिसको हम अच्छा मानते हैं, ट्यूबवेल का पानी मत लगाइए, नहरी पानी से सिंचाई करिए, पीएच आपका सही रहेगा। तो प्रॉब्लम यहाँ पे आके फंस गई नहरी पानी पे। नहरी पानी का 9 से 9.8 के करीब पीएच और 10 के करीब भी मैंने 2-3 नहरों के सैंपल लिए थे, 10 के टच में आ रहा था पीएच। तो कैसे कम होएगा सर, होने का सवाल ही नहीं होता। आप ट्यूबवेल का पानी भले बंद कर दो पर नहरी पानी लगाना पड़ेगा, नहरी पानी लगाओगे फिर भी पीएच आपका कंट्रोल नहीं होएगा।
तो मैंने मेरे जो वेस्ट डिकम्पोज़र के गोल डेढ़ लाख लीटर का भी टैंक है और 500-500 लीटर के भी है, मैंने उनमें एक महीने से लेके एक हफ्ते से छः महीने तक के मेरे गोल पड़े हैं उनमें। तो मैंने उनका पीएच भी चेक करा, तो चेक किया जो दस दिन के अंदर अंदर थे उनका तो तीन पॉइंट चार में रह गया पीएच। जो बड़ी खुशी हुई मेरे को ये देख के कि वेस्ट डिकम्पोज़र जिस नहर से मैंने नौ पॉइंट चार का पीएच हमारी नहर का है, उसका मैंने गोल बनाया है वेस्ट डिकम्पोजर से, उसका मात्र तीन पॉइंट चार पे पीएच आ गया। बड़ी खुशी हुई, बड़ी इच्छा हुई कि ये भारत में ये सबसे किसानों को समस्या है, इसका ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को लाभ देना हमारा फ़र्ज़ है किसान का, कि सारे किसान इसका फ़ायदा उठा सके वेस्ट डिकम्पोजर का। तो वेस्ट डिकम्पोजर के सर मैंने परिणाम चेक किए तो उसमें तीन पॉइंट चार पे पीएच रह गया और मेरा छः महीने का जो वेस्ट डिकम्पोजर बना हुआ था उसमें चार पॉइंट पीएच आया है मेरे खेत का और मेरे वेस्ट डिकम्पोजर के गोल का। तो सर सारी समस्या यहीं से ख़त्म होती है पीएच की। जो किसान वेस्ट डिकम्पोजर का अपने खेत में पानी के साथ प्रयोग करेगा उसका गारंटी से कहता हूँ मैं, एक साल के अंदर अंदर पीएच आपका कंट्रोल हो जाएगा, सात पे आएगा। ये मैं दावे से कह रहा हूँ क्योंकि मेरे खेत का मैंने पीएच चेक करवाया था पिछले छः महीने पहले, तो उसमें सात पॉइंट सात पीएच आया था मेरे खेत का। हालांकि मेरे खेत में पहले आज से तीन चार साल पहले मेरे नौ के करीब पीएच था ज़मीन का। मैं भी बड़ा समस्या था, इसी वजह से मैंने जैविक में आया। मैंने कहा यार खर्चा लगा रहे हैं, फसल कुछ नहीं हो रही और बढ़वार नहीं हो रही, पैसे खर्च हो रहे हैं, तो जैविक अपनाए। तो जैविक अपनाया, वेस्ट डिकम्पोजर अपनाया, पच्चीस सौ लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से दे रहा हूँ और उसका मैं अब ये फसल मेरी खड़ी है और चने के बाद में मैं मेरे खेत का पीएच चेक करवाऊंगा तो सात आएगा। मैं जिस हिसाब से वेस्ट डिकम्पोजर को यूज़ कर रहा हूँ तो बहुत अच्छे परिणाम है। किसान भाइयों आप खुद चेक कर सकते हैं पीएच अपने वेस्ट डिकम्पोजर का तैयार होया हुआ, उसमें आपको चार से ऊपर सवाल ही नहीं होगा आपका आएगा। और पीएच सही होगा अपना खेत का तो माइक्रो न्यूट्रेंट बैलेंस रहेंगे, उस वजह से आपको कोई भी बाजार से खर्चा लगाने की ज़रूरत नहीं है। और आपकी फसल बढ़वार अच्छी होएगी, फ्लावरिंग अच्छी होएगी, पौधे की क्वालिटी अच्छी होएगी और आपकी जेब में से एक भी खर्च नहीं होगा। हमारी भूमि है जो इस तरीके से आप पीएच उसका जो पीएच एक तरह का कैंसर है ज़मीन का, उसको आप ख़त्म कर सकते हैं बड़ी आसानी से वेस्ट डिकम्पोजर से। और आप किसान भाइयों जो मेरे इस बात के लिए विषय बनाए थे कि वेस्ट डिकम्पोजर और आपकी खेती में फ़र्क क्या है, तो उन्होंने खुद ने मान लिया कि बायो प्रोडक्ट से कुछ नहीं हुआ हमारे रिजल्ट, और आपके वेस्ट डिकम्पोजर से 7.7 पीएच है जो कि 9 पॉइंट था। तो एक उन्होंने खुद ने माना और वो मेरे से बोतल लेके गए, सारी चीज़ें लेके गए, पूछे, जानकारी ली, तो मैंने उनको बताया। तो अब वो वेस्ट डिकम्पोजर लगा रहे हैं। और ये सरसों की देख लो सर, ये एक भी दाना इसमें यूरिया, डीएपी, बायो प्रोडक्ट कोई नहीं डाला हुआ, सिर्फ वेस्ट डिकम्पोजर की स्प्रे की हुई है। और वेस्ट डिकम्पोजर इसमें 2500 लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से लगाया हुआ है मेरा। तो इसमें अगर कोई कमी हो तो देखो सर, ऊपर तक फलियां हैं और कोई तेला नहीं आ रहा इसमें, बिल्कुल साफ सरसों और अच्छी हरी भरी बाग की कंडीशन है, जो कि किसान देखता है तो उसकी खुश हो जाते हैं। मेरे पास हर रोज़ एक दो किसान आते हैं खेत देखने के लिए और उनको अच्छे परिणाम मिलते हैं खेत के, और उनका शाबाशी दे के जाते हैं कि इतनी कम उम्र में आपने ये, हमें इतने इतने बरस हो गए पीएच को घटाते हुए, और आपने इस तरीके से खेती करके जो पीएच की कमर तोड़ी है वेस्ट डिकम्पोजर से, वो हैरान रह गए। और अच्छी फसल है, देख लो सर, कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरा ये संदेश, मैं चाहता हूँ कि पूरे भारत के किसान इसको देखें और पूरे भारत के किसान वेस्ट डिकम्पोजर का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करके अपनी खेती को अच्छा बनाएं, अपने अनाज को तंदुरुस्त, हेल्थी, घर को, परिवार को, सबको। Dr.Krishan Chandra जी ने जो ये हमें वेस्ट डिकम्पोजर दिया है, बड़े कमाल की चीज़ दे दी उन्होंने, उनका हम बहुत धन्यवाद करते हैं। सभी किसान उनका बड़ा धन्यवाद करते हैं और सबके दिल में वो राज कर रहे हैं आज के दिन किसानों के। बहुत अच्छे इंसान हैं जिन्होंने हमें वेस्ट डिकम्पोजर हमारे घर तक दिया है। उन्होंने अपने, उन्होंने प्रचार इस तरीके से किया कि हर किसान इसका फ़ायदा उठा रहा है आज भारत का। थोड़ी थोड़ी भ्रांतियाँ थी किसानों के, वो भी आज मैं इस पीएच के लिए मैंने इसको दूर कर दिया है। कोई भी किसान चेक करवा सकता है, इसमें कोई छुपाने वाली और बात नहीं है। धन्यवाद।